हेलो दोस्तों and welcome back to Intra Cognition. और इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे Probation और Parole दोनों Concept क्या होते हैं, इनके बीच में क्या डिफरेंस है। और ये आपका जो Criminal Justice Social Work है उसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। और आपका जो UGC NET syllabus है Social Work का, उसमें भी एक सब टॉपिक है ये, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। 2020 जून पेपर में भी यहाँ से एक क्वेश्चन बना है और अक्सर यहाँ से एक क्वेश्चन आता है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स है दोनों, समझने की कोशिश करेंगे, बहुत सिंपल है और इस वीडियो में आपको पूरा समझ में आ जाएगा क्या होता है, ठीक है, और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो Probation क्या होता है, देखिए Probation में क्या होता है कि जो कन्विक्ट है, जो क्राइम करता है, है ना, जो क्रिमिनल है, उसको Community में रहने की परमिशन मिल जाती है instead of serving jail term as long as the conditions of the probation are met, ठीक है। तो, अ, इसमें क्या होता है कि अगर Probation की कंडीशन मिलती है, अ, सर्व करता है वो, अ, तो उसको Community में रहने की परमिशन मिल जाएगी, जेल में नहीं जाना पड़ेगा और उसको छूट दे दी जाएगी कि आप Community के साथ, समाज के साथ, परिवार के साथ रहो, ठीक है। तो ये, अ, इसमें और आगे डिटेल में समझेंगे, है ना, कि इसमें जो फर्स्ट टाइम जो क्राइम करता है उनको परमिशन मिल जाती है। क्राइम, जो जज है कोर्ट का वो देखता है कि किस लेवल का क्राइम है और उसको जेल में रखना ज़्यादा सही होगा या उसको एक मौका दिया जाए Community में, फैमिली, सोसाइटी के साथ रहने का, या उसको सुधार में, उसमें सुधार होने का एक मौका दिया जाता है, ठीक है। लेकिन वहाँ पे एक ऑफिसर होता है, उसके सुपरविजन में ही वो उस Community में रहता है, है ना, उसको Probation ऑफिसर बोलते हैं। और उसके सुपरविजन में वो कुछ समय के लिए रहता है। अगर वो उसका बिहेवियर, उसका जो, अ, जो भी उसका जो समाज में है ना वो कैसे रहता है उसको ऑब्जर्व करता है, अगर वो ठीक है तो उसको बेल मिल जाती है और वो केस से, अ, उसको छुटकारा मिल जाता है, ठीक है। अब Parole में क्या होता है, यहाँ पे टेम्पररी और permanent release of the convict from the jail after he और she has served a part of the jail term, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स नहीं होता है, जो फर्स्ट टाइम क्राइम करता है वैसे लोग नहीं होते हैं, ऑलरेडी जो कन्विक्ट है, जो क्रिमिनल है वो जेल में है, है ना। तो जेल में उसको जेल से निकलने के लिए उसको Parole मिलता है कि ठीक है आपका बिहेवियर जेल में अच्छा रहा और ठीक है अभी इस समाज को इससे कोई खतरा नहीं है, तो उसको बाहर भेज दिया जाता है। और वहाँ यहाँ पे भी एक Parole ऑफिसर होता है, उसकी ऑब्जर्वेशन में इसको बाहर Community के साथ रहने की परमिशन मिल जाती है, ठीक है। तो यहाँ Parole होता है, इसको Parole बोलते हैं, ठीक है। अब आगे और डिटेल में समझते हैं। अब ये जो Probation है ये जज देता है, ठीक है। केस पहली बार जज के पास आता है, जज सोचता है कि ठीक है जेल में नहीं भेजा जाए, एक चांस और दिया जाए, तो यहाँ पे जज देता है। The court decides the probation of the convict, it is granted by parole board, parole board, ठीक है। जो Parole है ये Parole बोर्ड के द्वारा दी जाता है, ठीक है। पहले से जो क्रिमिनल है वो जेल में है ऑलरेडी, तो Parole बोर्ड डिसाइड करता है कि कहाँ इसका कैसा बिहेवियर है जेल में, और उसके बाद उसको परमिशन मिल जाती है कि Community में जाके रहे, ठीक है। The parole board decides the parole of the convict.
आगे चलते हैं। अब ये जो है Probation, ये अल्टरनेटिव है जेल का, ठीक है। जेल नहीं भेज के और उसको Community में Probation ऑफिसर के सुपरविजन में रखा जाता है, है ना। तो अल्टरनेटिव हुआ, एक दूसरा विकल्प है जेल का। और जो Parole है it is conditional release from the jail, है ना। तो जेल से एक कंडीशनल रिलीज होती है कि आपका बिहेवियर समाज में ऐसा ऐसा होगा, Parole ऑफिसर आपको देखता रहेगा, ऑब्जर्व करेगा, है ना। तो एक कंडीशन होती है, उस पर आपको जेल से छोड़ा जाता है, मतलब कन्विक्ट को या क्रिमिनल को। तीसरा point, it is granted prior to the incarceration. Incarceration मतलब जेल में जो बंद किया जाता है उसको, उस प्रोसेस को इनकार्सरेशन बोलते हैं। तो इनकार्सरेशन के पहले ही इसको दे दिया जाता है, मतलब जेल में नहीं डाला जाता, उसके पहले ही आपको Probation मिल जाता है। It is a pre conviction process, ठीक है। अब ये जो Parole है it is granted after the convict has served a part of his prison sentence, ठीक है। तो जब उसने आधी अपनी जो पार्ट, मतलब आधी नहीं लेकिन कुछ पार्ट उसका जो, जो सज़ा है वो जेल में गुजार दी है, उसके बाद ये ग्रांट होता है जो Parole है, ठीक है। It is a post conviction process, है ना। तो कन्विक्ट प्रूव हो चुका है कि इसने क्राइम किया है, वो जेल में है ऑलरेडी, उसके बाद उसको Parole पर छोड़ा जाएगा। उसके बाद जो पॉइंट है, it is granted to the first time offenders. जैसे मैंने कहा जो पहली बार क्राइम करता है उन्हीं को ये मिलता है, ठीक है। और ऐसे क्राइम जहाँ पे बहुत बड़ा वायलेंस इन्वॉल्व नहीं होता है, ज़्यादा कुछ वायलेंस इन्वॉल्व नहीं है, वैसे क्राइम में Probation दिया जाता है, ठीक है। तो it is first time offenders और ऐसे क्राइम जहाँ वायलेंस इन्वॉल्व नहीं है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब ये जो पर, Parole है ये it is granted to convicts that are already serving the jail term, ठीक है। तो एक बड़ा कोई क्राइम किया है, पहले से जेल में है कुछ समय से, तो एक रेगुलर ऑफेंडर को भी ये दिया जा सकता है जो दो तीन बार क्राइम कर चुका है, ठीक है। तो उसके बाद जो है convict reports to Probation officer. Probation में Probation ऑफिसर इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। It remains under his supervision, और यहाँ पे Parole ऑफिसर और उसी के अंडर में जो है कन्विक्ट है, क्रिमिनल है, वो रहेगा। तो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, Probation ऑफिसर और Parole ऑफिसर। और इधर जो है वो कोर्ट देता है, उधर Parole बोर्ड देता है। ये जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, ठीक है। आगे चलते हैं। तो ये ही सारे जो डिटेल्स था इस पूरा Parole और Probation का। If you like the video then please subscribe and all the best for your exams. Thank you.